हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका LEARNINGPHARMACY चैनल पे। जैसे कि आपको पता है, जो भी इंपॉर्टेंट वैकेंसीज होती हैं उनकी अपडेट हम आपको देने की कोशिश करते हैं अपने चैनल पे। तो आज जिस वैकेंसी की हम बात करेंगे वो निकली है देखिए SASHASTRA SEEMA BAL, Ministry of Home Affairs, Government of India की ये वैकेंसी है। तो हाँ, इसमें क्या है देखिए, सारे ही कैंडिडेट ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स फॉर्म फिल कर सकते हैं, एलिजिबल हैं। किस तरह से वैकेंसी है सब कुछ अच्छे से हम डिस्कस करेंगे। इसका जो डिटेल्ड pdf है उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से जाके आप सब कुछ देख सकते हैं, क्या रिक्वायरमेंट है इसकी, किस हिसाब से पेपर होगा। इस वीडियो में हम बहुत ही ब्रीफ इन्फॉर्मेशन डिस्कस करेंगे आपसे, ताकि आपको एक नॉलेज हो जाए किस तरह की वैकेंसी है। वैकेंसीज निकली है देखिए एएसआई pharmacist, और भी आप देख रहे हैं रेडियोग्राफर, ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन। हम बात करेंगे अगर एएसआई pharmacist की तो उसमें कितनी वैकेंसी है, टोटल सेवन वैकेंसी है, जिसमें एक ओबीसी की, दो एसटी की और चार एससी की वैकेंसी निकली है। तो देखिए डिसअपॉइंटिंग है ये उन बच्चों के लिए जो कि जनरल कैटेगरी से हैं, अनरिजर्व कैटेगरी से हैं, क्योंकि उनके लिए वैकेंसी नहीं निकली है। तो लेकिन निराश ना हो आप, बहुत सारी ऐसी वैकेंसी आती रहती है फ्यूचर में भी, जिसके बारे में हम आपसे बात करते रहेंगे। अब देखिए क्या है, जैसे कि आपने देख लिया कितनी वैकेंसी, टोटल सेवन वैकेंसी है, जहाँ पे यहाँ सब इन्होंने लिखा है कि किस तरह से रिजर्व कैंडिडेट के लिए वैकेंसी है। आपको एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन फिल करना है, कोई भी अदर मोड से एप्लीकेशन फॉर्म, फॉर्म आपको फिल नहीं करना है। अब क्या है देखिए यहाँ पर, यहाँ पर उन्होंने क्या बताया है कि ये जो पे स्केल है इन सारी वैकेंसी का, pharmacist, radiographer वगैरह की लेवल फाइव का आपको पे मिलेगा। अपने स्क्रीन पे आप देख रहे हैं कितने का है ये पे ग्रेड आपका। अदर अलाउंस भी आपको मिलते रहेंगे, जिस तरह से आपको डीए वगैरह मिलते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए एएसआई pharmacist एज लिमिट जो है आपकी बीस से तीस साल के बीच में आपकी एज लिमिट होनी चाहिए, क्योंकि ये जो इस तरह की जॉब्स होती हैं आर्मी वगैरह की, SASHASTRA SEEMA BAL की, उसमें एज लिमिट बहुत ज़्यादा नहीं होती है। तो तीस साल तक भी इन्होंने काफ़ी ज़्यादा दी है एज लिमिट, बीस से तीस साल। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में ten plus two pass out होने चाहिए आप साइंस स्ट्रीम से। और क्या है देखिए, आपके पास डिग्री या डिप्लोमा इन फार्मेसी होना चाहिए, किसी भी स्टेट या सेंट्रल यूनिवर्सिटी से आप पास आउट होने चाहिए, तो आप एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए। और क्या है, रजिस्टर्ड pharmacist होने चाहिए आप फार्मेसी एक्ट के तहत। ये सारी इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो सारे ही बच्चे जिन्होंने डिप्लोमा किया है, बैचलर्स किया है, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपके पास है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन इसके लिए। लास्ट डेट क्या है देखिए यहाँ पर उन्होंने बताया लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन क्या है, तीस दिनों के अंदर जब ये एडवर्टीजमेंट एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में निकलेगा, तीस दिन तक आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ऑनलाइन अप्लाई का इसका लिंक एक्टिव है, आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से डायरेक्टली आप जाके अप्लाई करें ऑनलाइन। किस तरह से फ़ीस है देखिए, सौ रुपये की इसकी एग्जामिनेशन फ़ीस है, आपको फिल करनी है फ़ीस जब आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे। How to apply में इन्होंने साफ साफ मेंशन किया है कि सिर्फ और सिर्फ जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वही एंटरटेन की जाएगी, किसी भी और मोड से आपको नहीं भेजनी है एप्लीकेशन। यहाँ पर वेबसाइट आप देख रहे हैं W W W dot S S B Recruit dot go dot in. तो इस वेबसाइट पे आप क्लिक करेंगे जब तो डायरेक्टली आपका वेबसाइट का लिंक ओपन हो जाएगा। वहाँ पर जाके आपको एडवर्टीजमेंट नंबर 338, ये वाला एडवर्टीजमेंट आपका है, पैरामेडिकल स्टाफ का है, जिसको आपको जाके फिल करना है। ये सारी ही इन्फॉर्मेशन है। देखिए यहाँ सबके ही लिंक हम आपको दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जिन बच्चों को लगता है कि उनको ये वैकेंसी भरनी चाहिए, क्योंकि रिजर्व कैटेगरी की ही है वैकेंसीज हैं, सिर्फ अनरिजर्व की नहीं है, तो जाके आप फिल करिए वैकेंसी। अगर फॉर्म फिल करने में आपको कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं, क्योंकि बच्चे वहाँ पर अपनी जनरल कन्वर्सेशन करते रहते हैं, तो वहाँ आप जाके कमेंट कर सकते हैं कि आपको किस तरह की दिक्कत आ रही है। बाकी कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आप मिस ना करें तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें और इसी तरह की और भी वैकेंसीज के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। तो तब तक आप अपना ध्यान रखें, मिलते हैं अगले वीडियो में।